तो हमने इसका चैम्बर वगैरह फिटिंग कर लिया है और ये हेड गैस्केट लगा दिया है। अब हम इसका हेड रखेंगे। चल भाई, ले बोल्ट ले इसके। हेड इसके ऊपर रख लिया हमने। अब इसके हेड के बोल्ट लगाएंगे बिगर रंग के परली तरफ। हम इसको डाला हेड देना है बड़ी। ये मिलाने के बाद अब टॉर्क रिंच से हमने इनको टाइट करना है 100 न्यूटन मीटर पर। ये 100 न्यूटन मीटर पर हमने टॉर्क कर लिया है और अब हम इसको 100 न्यूटन मीटर पर पहले टॉर्क करेंगे।
ये 100 न्यूटन मीटर पर हमने टाइट कर दी है। पाँच मिनट के बाद हम इनको डेढ़ सौ न्यूटन मीटर पर टार्क करेंगे। ये इसके हेड के बोल्टों की पहली स्टेज है। ये तीन स्टेज में टाइट होते हैं। स्टेप नंबर वन हमने कंप्लीट कर लिया है। अब स्टेप नंबर टू पाँच मिनट के बाद करेंगे डेढ़ सौ न्यूटन मीटर पर। पाँच मिनट हो चुके हैं। हमने इस टॉर्क रिंच को 150 न्यूटन मीटर पर सेटिंग कर लिया है और अब हम इसके हेड के बोल्टों को 50 न्यूटन मीटर पर टॉर्क करेंगे। ये 50 न्यूटन मीटर पर हमने टॉर्क कर दिया है। अब पाँच मिनट के बाद में इसकी तीसरी स्टेप पे इसको हम एंगल टॉर्क देंगे। तो पाँच मिनट अब रुक जाते हैं। अब यहाँ पे टॉर्क रिंच का काम ख़त्म हुआ। अब एल राड से स्टेप नंबर तीन में इसको एंगल टॉर्क देंगे। अब तो हमारी दो स्टेप पूरी हो गई है। तीसरी स्टेप में इसके बोल्ट टाइट हो जाएंगे, पूरे फाइनल हो जाएंगे। ठीक है, पाँच मिनट और तो हमने ये यहाँ पर इसकी डिग्री बना ली है। तो अब हमने इस एल राड की मदद से इन बोल्टों को साठ डिग्री एंगल टॉर्क देना पड़ेगा इस तरीके से।
तो ये सभी हेड के बोल्ट हमारे टाइट हो चुके हैं। हमने इसकी तीनों स्टेप टेप पूरी कर दी है। अब हम इसके टैपेट वगैरह लगाएंगे और टैपेट क्लेंस करेंगे। तो हम इसके जल्दी से टैपेट लगा लेते हैं।